इस वीडियो में बात करेंगे geojit demat account के बारे में। यहाँ पर आपको कौन कौन से चार्जेस लगते हैं, जैसे कि अकाउंट ओपनिंग आपका चार्जेस क्या लगेगा, आपका इसमें एमसी चार्जेस क्या लगेगा, या फिर इनके ब्रोकरेज चार्जेस इंटरडे या डिलीवरी पर आपका क्या चार्जेस मेंशन किया जाएगा। साथ में बात करेंगे इनके प्लान के बारे में कि आपको यहाँ पर क्या क्या प्लान मिलते हैं। ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना जिससे कि आप इसके बारे में अच्छी तरह से समझ पाएँ। आप यहाँ पर देखेंगे कि इन्होंने सबसे पहला जो प्लान बताया है इसका नाम है जी इन्वेस्ट मैक्स। इसमें आपको जो चार्जेस लगेगा वो यहाँ पर क्या क्या लगेंगे। जैसे कि हम डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी में जब भी आप ट्रेडिंग करेंगे तो यहाँ पर आपको zero point three zero percent के हिसाब से चार्जेस देने होंगे। इसके बाद आपका इंटरडे इक्विटी ट्रेडिंग है जो आपका यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से मेंशन किया जाएगा। इक्विटी ऑप्शन की चार्ज की बात की जाए तो यहाँ पर आपको पचास रुपये पर लॉट के हिसाब से चार्जेस लगता है। इक्विटी फीचर्स की बात की जाए तो आपको यहाँ पर zero point zero one percent के हिसाब से चार्जेस लगने वाला है। Equity intraday auto square off अगर आप करवाते हैं, यानी कि अगर आप ट्रेडिंग करते हैं इंटरडे में और आप अपना सिक्वार करना सिक्वार ऑफ करना भूल जाते हैं, तो यहाँ पर जब भी ऑटो सिक्वार ऑफ होगा तो उसके लिए जो चार्जेस मेंशन किया गया है वो zero point zero three percent के हिसाब से चार्जेस आपका यहाँ पर लगने वाला है। इसके बाद फीचर्स की बात की जाए ऑटो सिक्वार की, तो अगर आप फीचर्स के अंदर इंटरडे सिक्वार ऑफ करते हैं तो यहाँ पर आपको zero point zero one percent के हिसाब से चार्जेस मेंशन किया जाएगा। फिजिकली डिलीवरी या इक्विटी या फीचर एंड ऑप्शन करते हैं तो आपको यहाँ पर zero point three zero percent के हिसाब से चार्जेस लगता है। इसके बाद हम बात करें यहाँ पर पोजीशन की, तो आपको यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से नेटेड ऑफ पोजीशन देखने को मिलेगी। ऑप्शन इंटरडे या ऑटो सिक्वार करते हैं, यानी कि अगर आप ऑप्शन के अंदर इंटरडे करेंगे तो आपको पचास रुपये पर लॉट के हिसाब से देना होगा ऑटो सिक्वार ऑफ पर। इसके बाद इनका जो दूसरा प्लान है दोस्तों, इसका नाम है जी ट्रेड मैक्स के नाम से। इसमें आपको जो डिलीवरी पर चार्जेस लगेगा, इक्विटी डिलीवरी पर तीस रुपये जीरो पॉइंट तीस परसेंट के हिसाब से चार्जेस मेंशन किया जाएगा। इक्विटी इंटरडे की बात की जाए तो आपको ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से लगेगा और लोअर केस में आपका यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से मेंशन किया जाएगा। इंटरडे ऑटो सिक्वार अगर आप नहीं करते हैं, सिक्वार ऑफ होता है, यहाँ पर ऑटो सिक्वार ऑफ लगता है जो आपका बीस रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से आपका चार्जेस यहाँ पर लगेगा। इसके बाद इक्विटी फीचर ऑप्शन की बात की जाए तो इक्विटी फीचर्स के अंदर आपको बीस रुपये पर लोट के हिसाब से पड़ने वाला है। फिजिकली डिलीवरी इक्विटी या फीचर एंड ऑप्शन करते हैं तो आपको यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से आपका चार्जेस मेंशन किया जाएगा। Netted off position broker charges की बात की जाए तो यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से आपको लगने वाला है। जी ट्रेड कैश यहाँ पर आप देखेंगे इक्विटी डिलीवरी के अंदर आपको zero point three zero percent के हिसाब से चार्जेस लगता है। इक्विटी इंटरडे की बात की जाए तो इक्विटी इंटरडे में आपको ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से लगेगा और लोअर केस में आपका यहाँ पर zero point zero three percent के हिसाब से आपका मेंशन किया जाएगा। फीचर्स इंडेक्स एंड स्टॉक की बात की जाए तो आपको रेफर स्लैब रेट देखने को मिलेगा। ऑप्शन इंडेक्स की रेट की बात की जाए तो आपको यहाँ पर रेफर स्लैब भी मिल जाता है।
अब बात करेंगे इक्विटी इंटरडे ऑटो स्क्वायर ऑफ की बात की जाए इस प्लान के अंदर तो आपको एडिशनल है जो बीस रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से देखने को मिलेगा। फीचर एंड ऑप्शन इंटरडे या आर एम एस स्क्वायर of की बात की जाए तो आपको एडिशनल ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से लगेगा। अब यहाँ पर बात करेंगे फीचर एंड ऑप्शन की, तो फीचर एंड ऑप्शन इंटरडे या R M S square off की बात की जाए तो ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से आपको लगेगा। इसके बाद आपको physical delivery feature and option की बात की जाए तो इसके अंदर आपको zero point zero three percent के हिसाब से चार्जेस लगेगा। नेटेड ऑफ पोजीशन की बात की जाए तो ब्रोकरेज चार्जेस आपका zero point zero three percent के हिसाब से चार्जेस मेंशन किया जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं इनके अकाउंट के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग करते हैं तो आपको वन टाइम आपका जीरो चार्जेस होगा। ट्रेडिंग एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस की बात की जाए तो आपको फ्री होगा। demat account opening करेंगे तो यहाँ पर आपको वन टाइम सौ रुपये देने होते हैं, जो कि इनका एग्रीमेंट स्टाम्प पेपर होंगे, यानी कि जब आप इनके साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं तो इसके लिए सिर्फ आपको सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। डीमेट एमसी चार्जेस की बात की जाए तो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस के लिए आपको चार सौ रुपये आपको पर ईयर के हिसाब से पे करने पड़ेंगे।